नमस्कार दोस्तों, ये जो अपडेट है ये CET के फार्म के लिए है। जिन्होंने CET का फार्म भर दिया है या अभी तक नहीं भरा है उन सभी के लिए वीडियो है। वीडियो ज़रूर देखें और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो किसी ने फार्म भरा था अपना, तो इसमें क्या है, नाम आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे सिर्फ नाम लिखा हुआ है, जबकि जो फैमिली आईडी में नाम है यहाँ पे आप देख सकते हैं, फैमिली आईडी में नाम देवी के साथ इसमें लगा हुआ है, सोनिया देवी, और जबकि इसमें जो नाम है फार्म में सोनिया यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसके लिए जो है इन्होंने अपना फार्म भरवा लिया। फार्म भरने के बाद जो इन्होंने अपडेट की, फिर ये फार्म कहीं और भरा गया था जो पहले एक बार चेक नहीं हो पाया था, तो बाद में इसकी जो है मेल डाली गई थी कि सर जो इसमें नाम है वो गलत हो गया है और इसको जो है अपडेट करने का एक बार इसमें मौका दिया जाए। और ये मेल तब डाली गई थी जब इनके फॉर्म में जो है अपडेट करेक्शन का ऑप्शन नहीं था। तो एक बार तो यदि आप फॉर्म भर देते हैं तो उसके बाद जो है एक करेक्शन का टाइम आपको मिलता है एक बार फार्म में करने का। उसके बाद यदि आपका करेक्शन फार्म का ऑप्शन ख़त्म हो जाता है तो आपके पास एक ही ऑप्शन है, हेल्पलाइन आप यूज़ कर सकते हैं। तो इनको मैंने अपनी तरफ से मेल डाल दी थी, सर इनका फॉर्म भरा गया था, उसमें जो है कुछ गलती हो गई है, उसको अपडेट करवाना चाहते हैं। जो नाम है वो डॉक्यूमेंट में इनका जो है गलत डल गया है यहाँ पे फॉर्म में, और जो करेक्शन में जो सही नाम है वो सोनिया देवी है, जबकि जो गलत नाम है वो खाली सोनिया है। तो इसको अपडेट करने के लिए जो है रिक्वेस्ट डाली गई थी। बाद में जो है इनका रिप्लाई आया था। ये सभी साथियों के लिए जिन्होंने अपने फार्म भर दिए हैं, तो वो सभी एक बार अपना नाम डिटेल सभी चेक ज़रूर कर लें। तो इनका इनका कहना है कि you have already completed your application form registration process, successfully paid the fees, your application is blocked, no further modification is allowed. तो यहाँ पर जो है इनको कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है कि आप इसमें अपडेट कर सकते हैं। तो जो भी साथी अपना फार्म भर रहे हैं बड़े ध्यान से भरे, लास्ट टाइम नज़दीक है। तो फैमिली आईडी में, आपके आधार कार्ड में और मार्कशीट में जो है सभी में नाम, डेट ऑफ बर्थ और फादर नेम, मदर नेम जो आपके हर जगह अपडेट प्रॉपर होने चाहिए, और डेट ऑफ बर्थ भी आपकी प्रॉपर अपडेट होनी चाहिए, तभी आप अपना फार्म जो है सबमिट करवाएँ। उससे पहले यदि आपको पता है कि उसमें कोई गलती है तो उसको तुरंत सुधरवा ले। पहले आपका आधार कार्ड ठीक होगा, उसके बाद फैमिली आईडी ठीक होगी, तो उसके बेस पे आपका जो है फार्म भरा जाएगा। तो जो साथी अपना फार्म अभी तक नहीं भर पाए हैं वो अपना फार्म जल्दी से जल्दी भरवा ले, इसकी कभी भी लास्ट डेट डिक्लेयर हो सकती है, ठीक है। तो इस तरह की सभी जानकारी के लिए दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।